<clears throat> तो सभी को मेरी आवाज़ ठीक से सुनाई दे रही है और पीछे प्रेजेंटेशन भी सही से दिखाई दे रही है। चलिए वेरी नाइस। तो हम क्लास स्टार्ट करते हैं, राइट। तो आज की हमारी paid class, first paid class है एंटोमोलॉजी की, राइट। तो हम इंट्रोडक्शन से शुरू करेंगे। मेरा इंट्रोडक्शन तो पता ही होगा। I am Dr Meenakshi Rathi, your tutor for entomology, genetics, plant breeding and seed science. तो ये सारे सब्जेक्ट जो है आप मेरे साथ पढ़ेंगे। संध्या एक बार रिफ्रेश कीजिए अपने अकाउंट को। तो आज की हमारी ये जो क्लास है वो यूट्यूब पर भी लाइव जा रही है for the experience, first experience. So सभी यूट्यूब व्यूअर्स का भी बहुत बहुत स्वागत है हमारी फर्स्ट क्लास में। और मैं आप सभी लोगों के लाइव कमेंट्स नहीं पढ़ पाऊँगी यहाँ पर क्योंकि मैं पेड क्लास में जुड़ी हुई हूँ। So if you have any queries, any doubt related to the class और related to the batch, you can just leave in the comment box. आप लाइव चैट में ना रहकर उसको कमेंट बॉक्स में छोड़िएगा ताकि मैं उसको बाद में पढ़ के रिप्लाई कर पाऊँ। ओके, तो चलिए अब शुरू करते हैं हमारी ये क्लास। तो एंटोमोलॉजी जो है आपका दो वर्ड से बना है और वो दो वर्ड कौन से हैं आप फटाफट मुझे बताएंगे। देखो भाई, सबसे पहली बात यह है कि क्लास को टू वे इंटरैक्टिव क्लास रखें। सिर्फ मैं बोलूं आप सुनूं ऐसा नहीं होगा, सारे सो जाओगे क्योंकि ये ऑफलाइन क्लास है नहीं है। यहाँ पर स्क्रीन है, स्क्रीन से हमारा ध्यान जल्दी भटकता है, ठीक है। तो जो भी क्वेश्चन पूछूं नहीं आता है तो एटलीस्ट से नहीं आता है, ताकि मुझे ये पता हो कि बच्चे मेरे जाग रहे हैं और मुझे सुन रहे हैं, ठीक है। Sorry Lavanya, okay, yes. So your microphones and uh, your uh, cameras are allowed from my side. आपके microphones और cameras मेरी side से allowed है and you can use them wisely, right? चलिए, yes, entomology is a word which came with the two uh, word entomon plus logos, right? And it is a Greek word. ये क्या है आपका एक Greek word है. It has been derived from Greek language. Logos का मतलब क्या होता है? स्टडी. ये तो हम सभी को पता है, बहुत जगह लॉजी लॉजी लोगोस यूज होता है ना। So this means study. Entomon का मतलब क्या होता है? एंटोमॉन का मतलब होता है इंसेक्ट, राइट। एंटोमॉन का मतलब क्या होता है? इंसेक्ट। तो एंटोमोलॉजी में हम क्या पढ़ने वाले हैं? स्टडी ऑफ इंसेक्ट करने वाले हैं, ठीक है। सो, कोई अगर डेफिनेशन पूछेगा हमसे, and what is entomology? Study of insect is called entomology. Study of insects, their behaviour, their habitat, their physiology, everything we study in entomology. वो सभी कुछ हम एंटोमोलॉजी में पढ़ते हैं, ठीक है। एंटोमोलॉजी के बाद जो दूसरा वर्ड आता है वो होता है इंसेक्ट। अब ये इंसेक्ट किस लैंग्वेज से लिया गया है? इंसेक्ट किस लैंग्वेज से लिया गया है? ग्रीक से लिया गया है, लेटिन से लिया गया है, इंग्लिश से लिया गया है, हिंदी से लिया गया है। यस, सो इंसेक्ट किससे लिया गया है? इंसेक्ट आपका जो है एक लेटिन वर्ड है, ये आपका एक लेटिन वर्ड है, ठीक है। सो, यही डिफरेंस है। आ, कई जगह पर कई जगह हमारे ऐसे क्वेश्चन आएंगे सिंपल सिंपल से जो हमें याद रखने पड़ते हैं। तो एंटोमोलॉजी आपका ग्रीक वर्ड है, वहीं इंसेक्ट आपका जो है लेटिन वर्ड है, जिसका लिटरेट मीनिंग अगर हम देखेंगे, डिक्शनरी मीनिंग हम देखेंगे तो इसका मतलब होता है to cut into, to cut into, जिसको भागों में काटा जा सके, जिसको भागों में बांटा जा सके, उसको हम इंसेक्ट कहते हैं। इसीलिए इंसेक्ट की बॉडी कैसी होती है? सेगमेंटेड बॉडी होती है, जिसको हम डिवाइड कर सकते हैं, इसलिए हम इसको इंसेक्ट कहते हैं। टू कट इनटू इसका लिटरेट मीनिंग होता है, जो डिक्शनरी मीनिंग होता है। कहाँ से आया है? लेटिन वर्ड से आया है, ठीक है। तो अब हम करते हैं जो है शुरुआत अपने इंसेक्ट की क्लासिफिकेशन की। इंसेक्ट की क्लासिफिकेशन शुरू कहाँ से होगी? किंगडम क्या है इसका? एनिमल किंगडम है, प्लांट किंगडम तो हो नहीं सकता, लेकिन फाइलम ये आर्थ्रोपोडा फाइलम से बिलोंग करता है, ठीक है। आर्थ्रोपोडा फाइलम के बहुत सारे फीचर्स हैं, लेकिन मेजरली इस मतलब इसका नाम का जो मतलब होता है arthropods, pods means legs, arthro means jointed, है ना। जैसे कि हम लोग जनरली क्या करते हैं, अर्थराइटिस में क्या होता है, जॉइंट में पेन होता है, तो आर्थ्रोपोड जॉइंट से रिलेटेड है, हम इस तरीके से इसको रिलेट कर सकते हैं। तो आर्थ्रोपोड्स का मतलब होता है, इसका जो लिटरेट मीनिंग है वो क्या है, जॉइंटेड लेग्स, ठीक है, jointed legs, that is Arthropoda. So the segmented body होती है इनकी, बॉडी सभी की जो है सेगमेंट्स में डिवाइड होती है। बायलेटरल सिमेट्री होती है। बायलेटरल सिमेट्री का मतलब है कि जब हम उसको काटेंगे एक भाग में तो वो दो इक्वल हाफ्स में बढ़ जाएगा। जैसे कि इस तरीके से अगर मेरी बॉडी को यहाँ इस प्लेन में काटा जाए तो ये वाला साइड इस वाले साइड के आइडेंटिकल होगा, दो इक्वल हाफ में बढ़ जाएगी, यानी कि बायलेटरल सिमेट्री है, राइट। पेयर्ड जॉइंटेड लेग्स होंगे, इसमें कभी भी तीन, पांच या सात लेग्स नहीं होंगे, दो होंगे, चार होंगे, छह होंगे, आठ होंगे, पेयर्ड लेग्स होते हैं, राइट। काइटिनियस एक्सोस्केलेटन इसमें प्रेजेंट होता है। जैसे हमारा स्केलेटन जो है अंदर प्रेजेंट होता है, एंडोस्केलेटन, इनका स्केलेटन बाहर प्रेजेंट होता है, एक्सोस्केलेटन। सो एक्सोस्केलेटन का मतलब है बाहर से उसको एक कवरिंग देना, उसको प्रोटेक्शन देना या उसको शेप देना, वो एक्सोस्केलेटन का काम होता है।
नर्वस नर्वस सिस्टम जो है इसमें वेंट्रल है और हार्ट इसमें डोर्सल है। देखो ये हमारी बॉडी के अलग है। हमारा जो हार्ट है वो आगे की साइड होता है, ये कौन सा साइड हमारा वेंट्रल साइड है, जबकि इंसेक्ट का हार्ट पीछे की साइड डोर्सल साइड प्रेजेंट होता है। ठीक है, वेंट्रल साइड और डोर्सल साइड कैसे याद रखनी है, जब हम अपने सारे फोर्स पर आ जाएंगे, ये हाथ को अगर हम जमीन पर टच करें तो जो सामने वाला जमीन की तरफ का हिस्सा होता है उसे वेंट्रल साइड कहते हैं, उसके ऑपोजिट जो हिस्सा होता है उसे डोर्सल साइड कहते हैं। ठीक है, चलिए, तो आर्थ्रोपोडा में ऐसा तो नहीं है कि सिर्फ इंसेक्ट आते हैं। Arthropoda is a big phylum, एक ये फाइलम है, इसमें आपके और भी बहुत सारे ऑर्गेनिजम्स आते हैं। अब मुझे आप लोग फटाफट से बताएंगे आर्थ्रोपोडा में और कौन से कौन से ऑर्गेनिजम्स आते हैं, बताइए फटाफट से। आर्थ्रोपोडा में और कौन से कौन से ऑर्गेनिजम्स आते हैं। इस 1 पीएम पे ध्यान मत दीजिएगा, आप लोगों की क्लास रोज 4 बजे होगी। ये आ, पिछले बैच की जो क्लासेस हैं वो 1 बजे चल रही हैं, इसलिए वहां पर 1 पीएम लिखा है। ठीक है, बताइए फटाफट से आर्थ्रोपोडा के एग्जाम्पल दीजिए जो इंसेक्ट नहीं है। देखिए यहाँ मैंने पिक्चर्स बनाई हुई हैं आप लोगों के लिए, इन्हीं में से बता दीजिए। वेंट्रल नर्वस सिस्टम, बच्चे इसका नर्वस सिस्टम वेंट्रल साइड होता है, आगे की साइड होता है, और हार्ट पीछे की साइड होता है, डोर्सल साइड होता है। सेंटीपिडिस, सेंटीपिडिस बड़ा अच्छा नाम है। सेंटी का मतलब क्या होता है? नहीं वो वाला सेंटी नहीं है, सेंटी हो गया था, that is centi means 10, pedis means पैर, ठीक है, लेग्स जिनमें 10 लेग्स होती है उनको सेंटीपिडिस कहते हैं। मेलिपिडिस होता है जिसमें 10 से ज्यादा लेग्स होंगी, मतलब you can not count, right. Yes, so ये आपके जितने भी क्रैब्स हैं, स्पाइडर्स हैं और आपके ये प्रॉन्स हैं, झींगा, है ना, ये सब क्या है, ये आपके आर्थ्रोपोड ऑर्डर से बिलोंग करते हैं, लेकिन ये सब इंसेक्ट में काउंट नहीं होते। ना तो आपके क्रैब्स इंसेक्ट में काउंट होते हैं, ना आपके स्पाइडर्स इंसेक्ट में काउंट होते हैं, ना आपके सेंटीपेडिस मेलिपेडिस इंसेक्ट्स में काउंट होते हैं, ना ही आपके ये झींगे जो है इंसेक्ट्स में काउंट होते हैं। तो ये आर्थ्रोपोडा में तो काउंट होते हैं लेकिन इंसेक्ट में काउंट नहीं होते हैं। आर्थ्रोपोडा का लिटरेट मीनिंग क्या है? जॉइंटेड लेग्स, ठीक है। और क्या क्या इनके फीचर्स हैं? हीमोसिलिक बॉडी कैविटी इनमें प्रेजेंट होती है, यानी कि इनका जो खून है, जो ब्लड है, वो ब्लड वेसल्स में नहीं बहता जैसे हमारा खून है, वो जो बॉडी कैविटी है, बॉडी के अंदर जो स्पेसेस हैं उनमें खुला होता है। सो ओपन सिस्टम होता है इसमें ब्लड का, ठीक है। Muscles are composed of striated fibres, muscle जो है स्ट्रेटेड फाइबर की बनी हुई होती है। सीलिएटेड एपिथेलियम इज एब्सेंट, इनकी जो एपिथेलियल लेयर है वो सीलिएटेड नहीं होती है। सीलिएटेड क्या मतलब उस पर सीलिया प्रेजेंट नहीं होता है। सीलिया क्या होता है? What is cilia?
सीलिया क्या होता है? हेयर लाइक स्ट्रक्चर, सीलिया। तो इनके जो है एपिथेलियम में सीलिया प्रेजेंट नहीं होते हैं and they have open type of circulatory system. Basically ये इसी को एक अलग तरीके से लिखा गया सेंटेंस है, हीमोसिलिक बॉडी कैविटी। तो आर्थ्रोपोडा में ज़्यादा इंसेक्ट्स, इंसेक्ट्स नहीं, ज़्यादा ऑर्गेनिजम्स आते हैं, लेकिन फिर भी आर्थ्रोपोडा में आप देखेंगे तो थ्री फोर्थ पॉपुलेशन जो है, थ्री फोर्थ पॉपुलेशन आपकी इंसेक्ट की ही पॉपुलेशन है। बाकी वन फोर्थ ये पॉपुलेशन है जो मैंने आपको बताई है, क्रैब्स हैं, प्रॉन्स हैं, these are just your one fourth. Three fourth population किसकी है? आपके इंसेक्ट की पॉपुलेशन है। हीमोसिलिक बॉडी कैविटी का मतलब होता है अंबुज कि उनकी बॉडी कैविटी जो है उसी में ही खून बहता है। हीमोसिलिक मीन्स उसमें ब्लड है, हेम, हेम मतलब ब्लड, ठीक है। तो इनकी जो बॉडी कैविटी होती है, बॉडी स्पेसेस होती है, उसी में ब्लड रहता है। जैसे हमारी बॉडी है, हमारी बॉडी में खून खुला नहीं घूम रहा है, है ना। हमारी बॉडी में वेन्स और आर्टरीज हैं जिनके अंदर खून बहता है। इंसेक्ट में इस तरीके की वेन्स और आर्टरीज प्रेजेंट नहीं होती, बॉडी कैविटी में ही इनका ब्लड फ्लो करता है, ठीक है। स्ट्रेटेड फाइबर्स का मतलब है बच्चे सीधे सीधे धागे जैसे इनके प्रोटीन स्ट्रक्चर्स होते हैं जो कि इनकी मसल्स बनाते हैं, इनको कहते हैं स्ट्रेटेड फाइबर्स, ठीक है। एपिथेलियम मींस एपिथेलियल सेल्स बच्चे, स्किन सेल्स, ये जो हमारी स्किन सेल है ये किसके बने? एपिथेलियल सेल के बने हैं, ठीक है। तो इनकी एपिथेलियल पर, इनके स्किन सेल्स पर सीलिया प्रेजेंट नहीं होते हैं, ठीक है। Ciliated epithelium is absent, right. फिर आता है class Insecta, class Insecta, right. तो आर्थ्रोपोडा के अंदर आता है क्लास इंसेक्टा। तो कुछ तो ऑफ कोर्स आर्थ्रोपोडा के जो आपके रहे हैं फीचर्स वो इंसेक्टा में प्रेजेंट होंगे क्योंकि ये उसी के अंदर आ रहा है। और क्या-क्या अलग फीचर्स प्रेजेंट हो सकते हैं? तो सबसे पहली बात तो है जो इंसेक्टा क्लास है इसको हेक्सोपोडा क्लास के नाम से भी जाना जाता है। किसके नाम से जाना जाता है? हेक्सोपोडा क्लास के नाम से भी जाना जाता है। तो हेक्सोपोडा का मतलब क्या है? Six legs. हेक्सोपोडा का मतलब क्या है? सिक्स लेग्स, ठीक है। तो ये सारे फीचर्स आपके इंसेक्टा क्लास के हैं, सॉरी ये सारे फीचर्स आपके इंसेक्टा क्लास के हैं।
लेकिन अब मुझसे एक स्टूडेंट ने पूछा था मैम ये सारे फीचर्स है, लेकिन एक अगर मुझसे एग्जाम में पूछा जाए what is the key feature of class Insecta, तो मुझे क्या लिखना है या फिर क्या टिक लगा के आना है। अगर आपको सिर्फ एक की फीचर पूछा जाए क्लास इंसेक्टा का या क्लास हेक्सोपोडा का, तो आपको सिक्स लेग्स वाला आंसर लगा के आना है, क्योंकि हेक्सा का मतलब होता है सिक्स, पोडा का मतलब होता है लेग्स। तो सबसे प्राइमरी जो सिम्टम है इंसेक्टा क्लास का या जिससे वो जाने जाते हैं वो क्या है कि इनके पास छह लेग्स होती हैं, सिक्स लेग्स प्रेजेंट होती हैं, राइट। इनकी बॉडी सेगमेंट की जा सकती है, भागों में बांटी जा सकती है, and this segmented body has three major segments, ठीक है, head, thorax, abdomen, head, thorax, abdomen. तो ये तीन जो है आपकी मेजर सेगमेंट्स हैं, ठीक है। सो फर्स्ट फीचर क्या है, इनके पास सिक्स लेग्स होती हैं। सेकंड फीचर क्या है, इनकी बॉडी थ्री सेगमेंट्स में डिवाइड होती है। थर्ड क्या है, इनके पास टू पेयर ऑफ विंग्स होते हैं। टू पेयर ऑफ विंग्स यानी कि टोटल इनके पास चार विंग्स प्रेजेंट होते हैं। रेस्पिरेशन इनमें जो है ट्रैकियल रेस्पिरेशन होता है। ट्रैकियल रेस्पिरेशन क्या होता है, यानी कि इनमें लंग्स प्रेजेंट नहीं होते, ट्रैकियाज पाइप्स के थ्रू ही जो है ऑक्सीजन इधर उधर पहुंचाई जाती है, जिसको हम डिटेल में पढ़ेंगे जब हम रेस्पिरेशन पढ़ेंगे। रेस्पिरेशन, डाइजेशन, ये सब कुछ भी हम अच्छे से पढ़ेंगे अपनी नेक्स्ट आने वाली क्लासेस में। Genital opening situated at the posterior end of the body, पीछे की साइड, पोस्टीरियर मींस पीछे की साइड जो है आपके जेनाइटल ओपनिंग्स प्रेजेंट होते हैं क्लास इंसेक्टा में, राइट। अब बात आती है कि क्लास इंसेक्टा इतनी बड़ी क्लास है, इतने ज़्यादा इसमें इंडिविजुअल हैं कि आर्थ्रोपोड्स में भी अगर हम देखें तो थ्री फोर्थ इंडिविजुअल्स जो हैं इंसेक्टा क्लास से बिलोंग करते हैं। इसके आपके अकॉर्डिंग क्या कुछ कारण हो सकते हैं, what can be the reasons कि क्लास इंसेक्टा इतनी ज़्यादा प्रोलिफरेट करती है या फिर उसमें इतने ज़्यादा ऑर्गेनिजम्स प्रेजेंट है, इतनी बड़ी क्लास है, क्या रीजंस हो सकते हैं, एक एक करके बताइए सारे। Reproduction is faster, very good. Short life cycle, adaptability, yes, survive in the most of the conditions, है ना, कहीं भी छुप जाते हैं, क्रैक्स में छुप जाते हैं, गर्म हवाओं में भी झेल जाते हैं, ठंड में भी झेल जाते हैं। एक्सोस्केलेटन प्रेजेंट होता है इनके पास, एक्सोस्केलेटन प्रेजेंट होता है जो इनको प्रोटेक्ट करता है, राइट। इनके पास विंग्स प्रेजेंट होते हैं जिनकी वजह से उड़ सकते हैं, अपने आप को सेव कर सकते हैं, साथ ही साथ फूड सर्च कर सकते हैं बेटर तरीके से।
इनके पास कंपाउंड आईज प्रेजेंट होती है जिनकी वजह से इनका विजन कभी हैम्पर नहीं होता, इवन if जब भी वो डैमेज भी हो जाती है तब भी नहीं होता। साथ ही साथ रिप्रोडक्शन रेट बहुत अच्छा है और सेक्सुअली भी रिप्रोड्यूस कर सकते हैं और पार्थेनोजेनेटिकली भी रिप्रोड्यूस कर सकते हैं, राइट। तो ये सारे रीजन है जिनकी वजह से इंसेक्टा क्लास इतनी बड़ी क्लास बनी है। साथ ही साथ इसमें जो डाइजेशन है बच्चा वो हमेशा मालफीजियन ट्यूब्यूल्स की हेल्प से होता है। One of the very most important question from your exam, ठीक है। तो मालफीजियन ट्यूब्यूल क्या करता है, डाइजेशन में हेल्प करता है, साथ ही साथ आयनिक बैलेंस बनाकर रखता है। वहीं इसमें मेटामॉर्फोसिस दोनों तरीके से हो सकता है, कंप्लीट एंड इनकम्प्लीट मेटामॉर्फोसिस। अभी कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस क्या होता है? कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस का मतलब है कि इसमें एग बनेगा, एग से लार्वा बनेगा, लार्वा से आपका प्यूपा बनेगा, प्यूपा से आपका क्या बनेगा, एडल्ट बनेगा। अगर चारों स्टेजेस प्रेजेंट है तो हम कहते हैं इसका मेटामॉर्फोसिस कैसा है, कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस है। जी विनीत, राम राम, थोड़ा सा लेट आए आप क्लास में, कल से टाइम से आना है, ठीक है। अगर इनमें से एक भी स्टेज एब्सेंट है तो हम उसे कहते हैं इनकम्प्लीट मेटामॉर्फोसिस, ठीक है। जैसे कि अगर प्यूपल स्टेज जनरली एब्सेंट होती है तो हम इसको क्या कहते हैं, इनकम्प्लीट मेटामॉर्फोसिस कहते हैं। मेटामॉर्फोसिस क्या होता है, डेवलपमेंटल एक्टिविटीज होती हैं, यानी कि जब वो लार्वे बन से एडल्ट बनता है तो उसमें विंग्स डेवलप होते हैं, सेक्सुअल ऑर्गन्स डेवलप होते हैं, है ना। तो ये आपका जो है क्या कहलाता है, मेटामॉर्फोसिस कहलाता है। जी बिल्कुल, क्या क्या एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है वो भी मैं इस क्लास के लास्ट में आप लोगों को बताऊंगी एंटोमोलॉजी के अंडर, ठीक है। चलो उसके बाद आपकी सब क्लासेस आएंगी। इंसेक्टा क्लास के अंदर दो तरीके की क्लासेस होती हैं, pterygotes, apterygotes. Apterygotes, A for absent, जिनमें विंग्स एब्सेंट होते हैं वो ए टेरिगोट्स होती हैं, जिनमें विंग्स प्रेजेंट होते हैं उनको टेरिगोट्स कहते हैं, ठीक है। So Apterygota does not have wings, they are wingless insect. जैसे कि आपका प्रोट्यूरा है, डिप्लूरा है, कॉलम्बोला है, थाइसेनोयूरा है, ये क्या है आपके सारे विंगलेस इंसेक्ट्स हैं, ठीक है। अब कंफ्यूजन कहाँ क्रिएट हो सकता है? कंफ्यूजन क्रिएट हो सकता है थाइसेनोयूरा और थाइसेनोप्ट्रा में, जो जनरली बच्चे हो जाते हैं, ठीक है। जब भी मैं उन्हें पूछती हूँ हमेशा मुझे क्वेश्चन जो है कंफ्यूजन में मिलता है। थाइसेनोप्ट्रा, थाइसेनोप्टेरा से आपके थ्रिप्स बिलोंग करते हैं। Thrips belongs to Thysanoptera order, Thripidae family. लेकिन थाइसेनोयूरा से आपके सिल्वर फिश बिलोंग करती है, ठीक है। तो कई बार एग्जामिनर थाइसेनोयूरा दे देता है और हम थ्रिप्स की फैमिली ऑर्डर जो है थाइसेनोयूरा लगा आते हैं, which is not correct. Thysanoptera से आपका थ्रिप्स बिलोंग करता है, थाइसेनोयूरा से आपकी सिल्वर फिश बिलोंग करती है, ठीक है। इनमें क्या है, विंग प्रेजेंट नहीं होते, they are wingless insects. So क्या क्या इनके जो है बेसिकली डिफरेंस है, तो बेसिक डिफरेंस यही है, ए टेरिगोट्स में विंग्स प्रेजेंट नहीं होते, टेरिगोट्स में विंग्स प्रेजेंट होते हैं। ए टेरिगोट्स ए मेटाबोला होते हैं, ए मेटाबोला यानी कि इनमें मेटामॉर्फोसिस भी नहीं होता है, यानी कि इनके जो इंडिविजुअल है, मेटामॉर्फोसिस नहीं होने का मतलब क्या है, डेवलपमेंट नहीं होती है। डेवलपमेंट कहाँ नहीं होने की जरूरत पड़ेगी, अगर इनका एडल्ट इनके जो बच्चे हैं, जो लार्वे हैं, उनके जैसा ही दिखेगा तो उसमें मेटामॉर्फोसिस की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जैसे हम हैं, हम बचपन से ऐसे ही पैदा हुए थे, हमारा सिर्फ साइज बढ़ा है, यही दो हाथ थे, यही दो आंखें थी, यही दो कान थे, कुछ भी चेंज नहीं हुआ। तो यानी कि मुझे मेटामॉर्फोसिस की ज़रूरत नहीं पड़ी, तो मैं क्या हूँ, मैं एक ए मेटाबोला हूँ जिसको मेटामॉर्फोसिस की ज़रूरत नहीं पड़ी है। वहीं जैसे बटरफ्लाई है, वो कैटरपिलर से बटरफ्लाई बनती है, कैटरपिलर बिल्कुल कीड़े जैसा होता है, बटरफ्लाई के तो बड़े-बड़े सुंदर सुंदर विंग्स होते हैं, तो एकदम अचानक से कहाँ से प्रकट हो गए, क्योंकि इसको डेवलपमेंट की जरूरत पड़ी है, इसको मेटामॉर्फोसिस की जरूरत पड़ी है, ठीक है। तो ऐसे जो मेटामॉर्फोसिस की जरूरत जिसको पड़ती है, अलग डेवलपमेंट की जिसको जरूरत पड़ती है जन्म के बाद, इसको कहते हैं इनडायरेक्ट डेवलपमेंट, ठीक है। Indirect development is through metamorphosis. Indirect development कैसे होती है, मेटामॉर्फोसिस के थ्रू होती है, राइट। ये सारे डिफरेंसेस पढ़ लीजिएगा, नथिंग वेरी मच जो आप नहीं समझ पाएंगे ऐसा इनमें कुछ भी नहीं है। अब आपके ये जो टेरिगोट्स थे, टेरिगोट्स, टेरिगोट्स फिर से डिवाइड होते हैं एक्सोटेरिगोट्स और एंडोटेरिगोट्स में। एक्सोटेरिगोट्स और एंडोटेरिगोट्स क्या है, एक्सो का मतलब क्या होता है बाहर, एंडो का मतलब क्या होता है अंदर, ठीक है। एक्सोटेरिगोट्स में विंग्स बाहर के, विंग्स नहीं, आपके जो मेटामॉर्फोसिस कह लीजिए या विंग डेवलपमेंट कह लीजिए वो बाहर ही होती है। वहीं एंडोटेरिगोट्स में विंग डेवलपमेंट जो है अंदर होती है, इंटरनली होती है, तो इनको एंडोटेरिगोट्स कहते हैं, ठीक है। विंग डेवलपमेंट एक्सटर्नली तो इसको कहते हैं एक्सोटेरिगोट्स, विंग डेवलपमेंट इंटरनली तो इसको कहते हैं एंडोटेरिगोट्स, ठीक है।
अक्सर देखा गया है कि जो एक्सोटेरिगोट्स हैं इनमें सिंपल मेटामॉर्फोसिस होता है, यानी कि ज्यादा चेंजेस नहीं आते हैं। मान लीजिए मैं हूँ, बचपन में बस इतना फर्क था कि मेरे बाल नहीं थे, मैं गंजी थी, है ना, अक्सर बच्चे होते हैं, और अब मेरे बाल आ गए हैं, तो थोड़े बहुत चेंजेस आए हैं, तो हम इसे कहते हैं सिंपल मेटामॉर्फोसिस। और बिल्कुल अलग चेंजेस आ गए हैं, भाई मेरे चार हाथ हो गए हैं, मैं बहुत बड़ी हो गई हूँ, मेरी चार आंखें हो गई हैं, पीछे भी दो आंखें आ गई हैं टाइम के साथ, या विंग्स डेवलप हो गए हैं, यानी कि ये बड़े चेंजेस हो गए हैं। तो इसमें क्या होगा, कंप्लीट और कॉम्प्लेक्स मेटामॉर्फोसिस हुआ है, ठीक है। तो इनके भी जो है डिफरेंसेस हैं, आपको सिर्फ रीड करने हैं, याद नहीं करने। These are just for reading purpose, याद यहाँ से करना है, ठीक है। ये तो थी कहानियाँ बैकग्राउंड म्यूजिक के साथ जो बनाया गया है कि क्या कुछ हो रहा है, कहाँ से इंसेक्ट डेवलप हुए, किस फाइलम से बिलोंग करते हैं, किस तरीके से इनका डिवीजन हुआ है। तो इंसेक्ट का डिवीजन हमेशा से ही विंग्स के बेसिस पर ही हुआ है, ठीक है। अब आपको यहाँ से याद करना शुरू करना है एग्जाम्पल्स एंड their orders, ये आपको पता होना चाहिए from exam point of view, right. First is Odonata order. Odonata, Odonata order से कौन से कौन से बिलोंग कर रहे हैं? Dragon fly and damsel fly belong कर रहे हैं। ये देखिए, ये है आपका ड्रैगन फ्लाई और damsel fly, this is dragon fly actually, ठीक है। तो इस तरीके से बहुत पतला सा इंसेक्ट होता है, मेम्ब्रेनस इसके विंग्स होते हैं, ड्रैगन फ्लाई इसका नाम है। और ये किस ऑर्डर से बिलोंग करता है? ओडोंटा ऑर्डर से बिलोंग करता है, ठीक है। Dragon fly belongs to Odonata order. उसी तरीके से प्लिकोप्ट्रा ऑर्डर है, प्लिकोप्ट्रा ऑर्डर से आपकी स्टोन फ्लाइज बिलोंग करती हैं, stone flies belongs to Plecoptera order, ठीक है। तो प्लिकोप्ट्रा ऑर्डर से आपकी स्टोन फ्लाइज जो है ये बिलोंग करती हैं। This is your stone fly, जो कि बिल्कुल फ्लाई जैसी नहीं दिखती है, राइट। उसके बाद आपका डिक्टियोप्ट्रा है, डिक्टियोप्ट्रा से आपका कॉकरोच और मेंटिड्स बिलोंग करते हैं। कॉकरोच तो हम सभी ने देखे हैं, प्रेइंग मेंटिस हम सभी ने देखे हैं। ग्राइलोब्लेटोइडिया से आपके जो है ग्राइलोब्लेटिड्स बिलोंग करते हैं, these are grylloblattids. And Orthoptera से आपका ग्रास होपर्स और लोकस्ट बिलोंग करते हैं, जो हमारा ग्रास होपर यहाँ मसल्स बनाने में व्यस्त है, ठीक है। तो ये आपको जो है ऑर्डर्स इनके एग्जाम्पल्स ये आपको याद करने हैं, राइट। देखो फैमिली बाद में करेंगे, फैमिलीज पर बाद में जाएंगे, लेकिन ऑर्डर्स सबको याद करने हैं। कल की क्लास में ऑर्डर्स से पहले 10 मिनट आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे और अगर मुझे आंसर नहीं मिले तो मैं आगे नहीं पढ़ाऊंगी, अगर याद हुआ तो ही आगे बढ़ेंगे, ठीक है। तो याद रखिएगा, ओडोंटा से ड्रैगन फ्लाई, प्लिकोप्ट्रा से स्टोन फ्लाई, डिक्टियोप्ट्रा से कॉकरोच, ग्रिलो ग्राइलोब्लेटियोडिया से ग्राइलोब्लेटिड्स और ऑर्थोप्टेरा से ग्रास होपर्स बिलोंग करते हैं। ये सारे किसके एग्जाम्पल हैं? एक्सोटेरिगोट्स के एग्जाम्पल हैं, जिनके विंग्स एक्सटर्नली डेवलप होते हैं। फिर आते हैं एंडोटेरिगोट्स। एंडोटेरिगोट्स में जैसे आपका मिकोप्ट्रा है, Mecoptera is your scorpion fly, ठीक है। देखो ये स्कॉर्पियन जैसा यहाँ पर इसकी टेल दिख रही है ना, लेकिन इसके पास विंग्स भी प्रेजेंट है, तो इसको कहते हैं स्कॉर्पियन फ्लाई। स्कॉर्पियन आपके इंसेक्ट्स में नहीं काउंट होते, लेकिन स्कॉर्पियन फ्लाइज आपका मिकोप्ट्रा ऑर्डर में आता है। मोथ एंड बटरफ्लाइज प्रेजेंट हैं। मोथ एंड बटरफ्लाइज कौन से से हैं? लेपिडोप्टेरा ऑर्डर से हैं, ये सभी को पता है। लेपिडोप्टेरा से आपकी बटरफ्लाइज है, मोथ है, सभी लेपिडोप्टेरा ऑर्डर से बिलोंग करती हैं। कैडिस फ्लाई जो है ये आपका ट्राइकोप्टेरा से बिलोंग करती है। This is your caddis fly, ठीक है। कैडिस फ्लाई किससे बिलोंग करती है? आपकी ट्राइकोप्टेरा से बिलोंग करती है। वहीं आपकी फ्लाइज हैं, मस्किटोज हैं, हाउस फ्लाई आपने देखी है, घर में मच्छर देखे हैं, ये सब किससे बिलोंग करते हैं? ये डिप्ट्रा ऑर्डर से बिलोंग करते हैं। They belong to order Diptera. Fleas है वो सिफेनोप्टेरा ऑर्डर से बिलोंग करती हैं। These are fleas. ये क्या है? ये ब्लड फीडर्स होते हैं, they are blood feeders. So maximum जो है इनमें पैरासिटिक नेचर के होते हैं क्योंकि ये ब्लड फीडर्स हैं। सिफेनोप्टेरा से आपकी फ्लीज बिलोंग करती हैं। So fleas are different from flies. कहीं सोचो कि मैम ने गलत स्पेलिंग लिख दी है, फ्लीज अलग है, फ्लाइज अलग है। फ्लाइज हाउस फ्लाई जो आप देखते हो मक्खी है ना, फ्लीज इस तरीके की दिखाई देती है and they are blood feeders, ये ब्लड पर फीड करती हैं। हिमनोप्टेरा से आपकी आंट्स, बीज, वास्प, ये सब किससे बिलोंग करते हैं? They belong to Hymenoptera, right. आपकी चींटियां हैं, आपकी मधुमक्खी है, आपके वास्प हैं, ततैया है, ये सब आपके हिमनोप्टेरा ऑर्डर से बिलोंग करते हैं। फिर आता है आपका कोलियोप्टेरा ऑर्डर। कोलियोप्टेरा ऑर्डर से आपके बिटल्स एंड वीवल्स बिलोंग करते हैं। ओके, तो ये आपके ऑर्डर्स एंड their examples हैं। बिटल्स और वीवल्स भी आप सभी लोगों ने अपने आसपास देखे हैं, ठीक है। Next Orthoptera order. Orthoptera order का नाम ऑर्थोप्टेरा क्यों पड़ा? ऑर्थोप्टेरा का मतलब होता है स्ट्रेट विंग्स। मैंने कहा था ना पूरी की पूरी क्लासिफिकेशन विंग्स के आसपास घूमेगी। स्ट्रेट विंग्स यानी कि आपके जो विंग्स हैं इनके वो सीधे होते हैं, फोल्ड नहीं होते हैं, ठीक है। इसमें दो फैमिलीज हैं आपकी, एक्रिडी फैमिली और आपकी टेटिगोनिडी फैमिली, ठीक है। इंपॉर्टेंट नहीं है, याद हो तो बहुत अच्छा है, ना हो तो कोई बात नहीं है। फैमिलीज इट्स ओके, लेकिन सबसे पहले आपको क्या याद करना है? ऑर्डर्स याद करने हैं। फैमिलीज एटलीस्ट जो मैं बताऊं इंपॉर्टेंट है, उन उन दो चार नामों को याद कर लीजिएगा, काफी है।
राइट। उसके बाद आपकी डिक्टियोप्टेरा आता है। डिक्टियोप्टेरा में आपके कौन से हैं? मेंटिड्स हैं, जो मैंटिडी फैमिली से बिलोंग करते हैं, जैसे कि मैंटिस रिलीजियोसा, जिसमें आपका प्रेइंग मैंटिस आता है, क्योंकि वो प्रे करता है तो उसके नाम में रिलीजन आता है, रिलीजियोसा आता है। तो प्रेइंग मैंटिस का नाम क्या है आपका? मैंटिस रिलीजियोसा है। तो इसके आगे वाले जो हाथ हैं वो इस तरीके से रहते हैं, तो ऐसा लगता है जैसे प्रे कर रहा हो, इसीलिए इसका नाम प्रेइंग मैंटिस रखा गया है। Then आइसोप्ट्रा से जो है आपकी टर्माइट्स बिलोंग करती हैं, वाइट आंट्स बिलोंग करती हैं, दीमक आपकी जो है mites, termites, all these things are belong to Isoptera order. ये किससे बिलोंग करती हैं आपकी? आइसोप्ट्रा ऑर्डर से बिलोंग करती हैं। अब ये आ गया ना, देखो थाइसेनोप्ट्रा, थाइसेनोप्ट्रा से आपके थ्रिप्स बिलोंग करते हैं और थाइसेनोयूरा से आपकी सिल्वर फिश बिलोंग कर रही थी, right. MSc point of view से बच्चे कुछ आपके जो है इम्पॉर्टेंट रहेंगी फैमिली, सारी तो उसमें भी नहीं रहेंगी, लेकिन यस एमएससी में थोड़ा बहुत आपसे फैमिली के बारे में पूछा जा सकता है, AFO में नहीं पूछा जाएगा, ठीक है। AFO में जो एंटोमोलॉजी से क्वेश्चन मैंने देखे हैं पिछले साल के, काफ़ी बेसिक क्वेश्चन है, लेकिन हम ये भी मान के नहीं चलते चल सकते कि हर साल ऐसा ही होने वाला है, क्योंकि आप NABARD का पेपर देखिए पीछे का, बहुत जनरल एग्रीकल्चर, बहुत बेसिक एग्रीकल्चर पूछा गया है, लेकिन इस बार का जो पेपर था वो पिछले बार से काफ़ी अच्छा लेवल था, right. So you never know examiner के माइंड में कब क्या आए, तो हमें अपनी तैयारी अच्छे से करनी है। सो एटलीस्ट ऑर्डर्स आप सभी को लर्न होने चाहिए, राइट। सो फिर आता है आपका हेमिप्टेरा ऑर्डर। हेमी का मतलब क्या होता है? हाफ। हेमी का मतलब क्या होता है? हाफ। तो इनके हाफ विंग्स जो है मॉडिफाई हो जाते हैं, हेमिप्टेरा ऑर्डर इसको कहते हैं, ठीक है। ये आपका विंग है, ये हाफ हार्ड हो जाता है और हाफ मेम्ब्रेनस रहता है, तो इसको कहते हैं हेमिप्टेरा ऑर्डर, क्योंकि हाफ विंग मॉडिफाई हुआ है, राइट। इसमें आपके बग्स आते हैं, हेमिप्टेरा ऑर्डर में आपके सारे बग्स आते हैं, चाहे ग्रीन स्टिंग बग है, रेड पंपकिन बग है, कैबेज पेंटेड बग है। ये क्रॉप स्पेसिफिक एग्जाम्पल दिए मैंने जो हम एंटो में पढ़ते हैं, और जब हम क्रॉप्स के बारे में पढ़ेंगे हम इनको दोबारा भी पढ़ेंगे, राइट। तो धीरे धीरे जब हम इनको कई बार पढ़ लेते हैं, कई बार सुन लेते हैं, तो ये धीरे धीरे अपने आप याद होने लग जाते हैं। मिरिडी फैमिली से आपके जो है टी मस्किटो बग और predator on brown plant hopper, ये जो है आपके मिरिडी फैमिली से बिलोंग करते हैं। All the YouTube users, I'm not able to see your comment right now. मैं आप लोगों की कमेंट अभी देख नहीं पा रही हूँ because I'm involved with my paid student right now. Uh, just wait, class के लास्ट में आप लोगों की जो भी क्वेरीज हैं that I will answer that. Okay.
सो हेमिप्टेरा में आपकी पायरोकॉइरिडी फैमिली भी आती है, which is not that much important, क्योंकि रेड कॉटन बग इतना भी इम्पोर्टेंट नहीं है, इतना भी कोई नुकसान नहीं पहुंचाता है आपकी क्रॉप में। बाकी सिकाडिडेली फैमिली इंपॉर्टेंट है क्योंकि इससे बिलोंग करते हैं जैसिड्स। जैसिड्स का नाम तो आपने सुना ही होगा, है ना, एफिड्स, जैसिड्स। तो जैसिड्स किससे बिलोंग करते हैं? सिकाडिडेली फैमिली से बिलोंग करते हैं। सिक्का किसका चलता है? जैसिड का सिक्का चलता है, ठीक है। सो जैसिड से सिकाडिडेली फैमिली। फिर आता है होमोप्टेरा, ठीक है। होमोप्टेरा में आपका डेल्फिसिडी फैमिली है, एफिडी फैमिली है, कॉक्सिडी फैमिली है, स्यूडो कॉक्सिडी फैमिली है, एल्यूरोरिडी फैमिली है। ये सारी की सारी फैमिली क्या है? इंपॉर्टेंट है, these are important, ठीक है। क्यों इंपॉर्टेंट है? ब्राउन प्लांट होपर किससे बिलोंग करता है? डेल्फिसिडी फैमिली से बिलोंग करता है, जो कि राइस का मेजर पेस्ट है। एफिड्स, एफिड्स बहुत सारी क्रॉप पर आते हैं, बहुत सारी क्रॉप पर फीड करते हैं, राइट। एफिडी फैमिली से बिलोंग करते हैं। मिलीबग्स स्यूडोकॉक्सिडी फैमिली से बिलोंग करते हैं, लेकिन स्केल इंसेक्ट कॉक्सिडी फैमिली से बिलोंग करते हैं। तो ये आप पढ़ेंगे, मैंगो में स्केल्स आते हैं, आपके शुगर केन में स्केल्स आते हैं। तो स्केल्स कैसे दिखते हैं? जैसे आप किसी चीज़ पर मोम गिरा देंगे ना, इस तरीके के दिखते हैं, इनको कहते हैं स्केल इंसेक्ट्स। मिलीबग्स जो है, मिलीबग्स स्केल्स इंसेक्ट जैसे मिलते जुलते हैं, लेकिन स्केल्स नहीं है। तो इनको हम कॉक्सिडी की जगह क्या कहते हैं? स्यूडो कॉक्सिडी, ठीक है, स्यूडो लगा देते हैं सामने। So using the pseudo means false. So pseudo Coccidae से आपके मिलीबग्स बिलोंग करते हैं, कॉक्सिडी से आपके स्केल इंसेक्ट्स बिलोंग करते हैं, एल्यूरोरिडी से आपकी व्हाइट फ्लाई बिलोंग करती है। तो इसमें सारे वो इंसेक्ट हैं जो हमारी जान पहचान के हैं, कॉमन है, काफ़ी सारी क्रॉप में काफ़ी सारा नुकसान पहुंचाते हैं। तो ये वाला जो आपका पोर्शन है फैमिलीज का वो इम्पॉर्टेंट है, ठीक है। फिर लेपिडोप्टेरा पे आ जाइए। लेपिडोप्टेरा में दो फैमिलीज याद रखनी बहुत जरूरी है, Noctuidae family and Pyralidae family, ठीक है। नॉक्टुइडी फैमिली से आपके जो है मिथिमा सेपरेटा, हेलिकोवर्पा आर्मीजेरा, स्पोडिप्टेरा लिट्यूरा, तीनों के तीनों insect, army worm, cut worm and spotted bollworm, है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट इंसेक्ट हैं, पॉलीफेगस हैं, बहुत नुकसान पहुंचाते हैं और सबसे नोटोरियस इंसेक्ट माने जाते हैं, और ये सभी नॉक्टुइडी फैमिली से बिलोंग करते हैं। उसके बाद आपका जो है आ, बहुत सारी फैमिलीज हैं, but you don't have to learn all these things. आप नॉक्टुइडी फैमिली को याद रखिएगा और पायरिलिडी फैमिली को याद रखिएगा, ये काफ़ी है, ठीक है।
सो, फिर आपकी आती है गैलिचिडी फैमिली, जिससे आपकी एंग्विस ग्रेन मोथ बिलोंग करती है, which is a stored pest, right. Cotton bollworm Pectinophora gossypiella भी जो है आपका गैलिचिडी फैमिली से बिलोंग करता है, राइट। फिर उसके बाद आएगा आपका कोलियोप्टेरा ऑर्डर। कोलियोप्टेरा ऑर्डर जो है ये कॉक्सिनेलिडी फैमिली इसमें है, कॉक्सिनेलिडी फैमिली एंड आपकी इसमें इट्स अ प्रीडेटर फैमिली, ज़्यादातर इसमें प्रीडेटर्स हैं, predators on lady bird, beetle on brinjal, है ना। तो ये bio control point of view से इंपॉर्टेंट है। तो एग्जाम्पल्स एक्चुअली हम करेंगे, डोंट वरी, यहाँ नहीं भी होते इट्स ओके। एक दिन में ज़्यादा वर्कलोड नहीं लेना है, स्टेप बाय स्टेप चलना है। एक दिन में सारा वर्कलोड लेंगे तो क्या बन जाएगी, खिचड़ी बन जाएगी। तो ऑर्डर पर रुकना है, ऑर्डर पर रुकने के बाद कहाँ रुकना है, हेमिप्टेरा वाली स्लाइड पर रुकना है जो मैंने बताया था, ठीक है। इतना याद हो जाएगा फिर आगे बढ़ेंगे, don't worry, step by step लेंगे, ठीक है। उसके बाद आपको ये पता होना चाहिए बस कोलियोप्टेरा से आपकी बीटल्स बिलोंग करती है। और फिर आता है आपका हिमनोप्टेरा। हिमनोप्टेरा में क्या आते हैं आपके हनी बीज, वास्प, ये सब किससे है, हिमनोप्टेरा ऑर्डर से है। अब इसमें जो है सौ फ्लाइज होती हैं जो कि थोड़ी ब्राइटर इन कलर होती हैं। They belongs to ten three D family, ठीक है। दस बार मैंने उसको दस बार देखा है तो सौ किया है, किसको सौ किया है, दस बार सौ किया है। Ten three D family saw fly, ठीक है, ten three D family saw fly. Ichneumonidae family में आपके लार्वल पैरासाइट्स होते हैं जनरली, जो कि लार्वे पर फीड करते हैं, ठीक है। तो they are called as, they can be used as bio controls, ये बायो कंट्रोल के लिए यूज किए जाते हैं, ठीक है। फिर आती है आपकी डिप्ट्रा फैमिली। जितनी भी फ्लाइज हैं जिसके पीछे फ्लाई लग गया वो अक्सर डिप्ट्रा से बिलोंग करती है ना, चाहे हाउस फ्लाई हो, चाहे आपके कोई और फ्रूट फ्लाई हो, है ना, और आपके गॉल मिज, ठीक है। गॉल मिज एंड फ्लाइज आपकी सारी किससे बिलोंग करती है, डिप्ट्रा से बिलोंग करती है। सेसिडोमाइसिडीज से आपके गॉल मिज बिलोंग करते हैं। टेफ्रिडी से आपकी फ्रूट फ्लाई बिलोंग करती है। टेफ्रिडी फैमिली, फ्रूट फ्लाई जो है जल्दी जल्दी इधर उधर घूमती रहती है, टफरियां मारती रहती है, है ना। Tafriya is uh, for the other students, uh, when you are just bunking the class and moving here and there and enjoying, that is called as tafri in the local language, right? So tafriya marna means this, it belongs to Tephritidae family, right? Agromyzidae family से आपके लीफ माइनर्स बिलोंग करते हैं और मस्किडी फैमिली से आपके जो है रूट मेगट्स और हाउस फ्लाई, ये सब किससे बिलोंग करते हैं, मस्किडी फैमिली से बिलोंग करते हैं। तो इसमें हाउस फ्लाई की फैमिली याद होनी चाहिए आपको, फ्रूट फ्लाई की फैमिली याद होनी चाहिए, ये दो इंपॉर्टेंट है, ठीक है।
So that's all. अब बात यहाँ आती है, एक बार मैं आपको इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स और बता देती हूँ कि हमें एंटो में किस तरीके से पढ़ना है, क्योंकि अगर एंटो का सिलेबस देखेंगे तो बहुत ज़्यादा सिलेबस है, तो एक प्रॉपर सही तरीके से पढ़ना जो है ज़रूरी है, ठीक है। तो एंटोमोलॉजी में हमें कैसे अप्रोच करना है, सो फर्स्ट थिंग इज, देखो मैं चलूंगी सिस्टमेटिक वे से, हमने आज पूरी क्लासिफिकेशन करी है, फिर हम इंसेक्ट की मॉर्फोलॉजी पढ़ेंगे, आई थिंक तीन क्लास है आपकी मॉर्फोलॉजी की, और उसके बाद हम क्रॉप पेस्ट पर जाएंगे, ठीक है। आपको कैसे जाना है, आपको क्रॉप पेस्ट्स याद रखने हैं। क्रॉप पेस्ट में आपको मेजर मेजर क्रॉप हैं जैसे rice, cotton, sugarcane, banana, mango, coconut, cashew में तो एक आधे एक आधे इंसेक्ट है, वो अलग से कर लीजिएगा। वीट, वीट में एक्चुअली इतने इंसेक्ट है नहीं। सो, जो मेजर क्रॉप्स हैं और वेजिटेबल्स के कलेक्टिवली कर लीजिएगा, वेजिटेबल्स एक ही उसमें हो जाते हैं, ठीक है, अलग अलग से करने की जरूरत नहीं पड़ती वेजिटेबल्स। तो ये सारे जो है हमें क्रॉप पेस्ट पढ़ने हैं। इन क्रॉप पेस्ट में क्या क्या पढ़ना है, सिर्फ इनका नेम, इनके साइंटिफिक नेम अगर आप कर पाए बहुत अच्छी बात है, क्योंकि कई बार क्वेश्चन में साइंटिफिक नेम दे देता है, तो अगर हमें ये नहीं पता हो तो एक कौन सा इंसेक्ट है तो हम क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं कर पाते हैं, ठीक है। Scientific name, damaging symptoms, damaging symptoms क्या क्या इनके डैमेजिंग सिम्टम्स हैं, ठीक है। डैमेजिंग सिम्टम्स में स्पेसिफिक सिम्टम्स करने, व्हाइट ईयर किसमें बनते हैं, अनियन लाइफ लीफ किसमें बनती है, रेड रोटिंग शुगर केन में किस इंसेक्ट के कारण होती है, जो पर्टिकुलर सिम्टम है, बंची टॉप ऑफ बनाना किसके कारण हो रही है, या कौन किसका वेक्टर है, है ना, वेक्टर, अगर कोई इंसेक्ट वेक्टर है किसी डिजीज का तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। उसके बाद आपको स्टोर्ड पेस्ट पर जाना है। स्टोर्ड पेस्ट सिर्फ एक क्लास है और एक क्लास से एक आधा क्वेश्चन तो पक्का, नहीं तो कई बार ज्यादा भी क्वेश्चन आ जाते हैं, ठीक है। स्टो एक्चुअली क्या होता है, एग्जामिनर जिस चीज को खोल लेता है ना, एक दो क्वेश्चन उसी से दे देता है। अगर उसने स्टोर्ड पेस्ट खोल लिया तो तीन चार क्वेश्चन स्टोर्ड पेस्ट से ही दे देगा। स्टोर्ड पेस्ट की सिर्फ एक क्लास है तो ऑफकोर्स इंपॉर्टेंट है, ठीक है। उसके बाद मॉर्फोलॉजी का बहुत ही बेसिक आने वाला है, मॉर्फोलॉजी बहुत बेसिक, बिल्कुल बेसिक मॉर्फोलॉजी आने वाली है, ज्यादा हाई फाई कहीं से नहीं पढ़नी है। और लास्ट आपको क्लासिफिकेशन करनी है।
क्लासिफिकेशन में भी ऑर्डर्स तक जाना है, फैमिलीज तक, जो सिर्फ फैमिलीज दो चार बताई हैं वही करनी है, ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। पेस्टिसाइड एप्लीकेशन, इंटीग्रेटेड मैनेजमेंट, ये सब मैं आपको अलग से ही मिसलेनियस में ही आ जाते हैं, ये सब मैं पढ़ाऊंगी, डोंट वरी। तो इस तरीके से आपको अपने एग्जाम में अप्रोच रखनी है। पहले क्रॉप पेस्ट पढ़ने हैं, उनमें भी उनकी कोई लाइफ हिस्ट्री नहीं पढ़नी है, कितने दिन अंडे बनते हैं, कितने दिन में फूटते हैं, क्या होता है उनका, ये सब पढ़ना नहीं है। अगर एक आधा क्वेश्चन आ जाएगा तो छोड़ देना, क्योंकि ये सारे याद वैसे भी नहीं होने, सिर्फ दिमाग खराब होना है, ठीक है। सिर्फ उनका साइंटिफिक नेम एंड उनके डैमेजिंग सिम्टम्स पढ़ने हैं, दो चीज़ें। उसके बाद इंपॉर्टेंट अगर कोई वेक्टर है, कोई डिजीज़ को ट्रांसमिट कर रहा है, वो हमने देखना है। स्टोर्ड पेस्ट हमने देखने हैं। उसके बाद सिंपल बेसिक मॉर्फोलॉजी देखनी है और उसके बाद हमने क्लासिफिकेशन ऑर्डर्स तक देखनी है। बस इतना करना है, एंटो पार हो जाएगी, ठीक है। मैं अपनी तरफ से आपको सब कुछ पढ़ाऊंगी, लेकिन क्या इंपॉर्टेंट है और किस तरीके से आपकी अप्रोच होनी चाहिए वो मैंने आपको आज बताया है, हर क्लास में नहीं बताऊंगी, ठीक है। सिलेबस पूरा करवाऊंगी शुरू से आखिरी तक, मॉर्फोलॉजी भी अच्छे से पढ़ाऊंगी, क्लासिफिकेशन भी पढ़ाया है, सब कुछ अच्छे से कराऊंगी, लेकिन क्या आपके फोकस पॉइंट होने चाहिए वो इस तरीके से डिजाइन होना चाहिए, ठीक है जी बिल्कुल। क्लासिफिकेशन से रिलेटेड तो एक्चुअली इतना था नहीं और लंबा थोड़ा हमारा सब्जेक्ट था आज। बाकी हर क्लास में अगर हो सकेगा तो मैं एमसीक्यूज़ लेकर आती ही हूँ आपकी हर क्लास में, लास्ट के 10-15 मिनट में एमसीक्यूज़ करेंगे। अगर किसी क्लास में नहीं भी ला पाती हूँ तो ओरल टेस्ट हर क्लास में होगा आपका 10 से 15 मिनट। जैसे कि आज हमने क्लासिफिकेशन पढ़ा है तो कल आपको पहले क्लासिफिकेशन के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, आंसर्स मिलेंगे तभी आगे बढ़ेंगे। सिलेबस खत्म नहीं होता, मुझे फर्क नहीं पड़ता, मैं नहीं करूँगी, ठीक है। पीछे का ही रिवीजन चलता रहेगा जब तक आप पीछे का याद नहीं करेंगे, राइट। सो रोज क्लास में एक तो टाइमली आइएगा, लाइव आने की कोशिश कीजिएगा, जिस दिन बहुत इंपॉर्टेंट काम है उस दिन बात अलग है, अदरवाइज लाइव आइएगा। रिकॉर्डेड तो आप वही बात है दूसरे प्लेटफॉर्म्स पर देख ही लेते हैं, राइट। एंड कोशिश कीजिए कि जो भी हम पीछे करवा रहे हैं आज 10-15 मिनट उसको रिवाइज करोगे, जल्दी ग्रास्प होगा। छोड़ दोगे जो आज 10 आ, मैंने मान लीजिए 100% पढ़ाया है तो उसका 10-20% ही आपको याद रहेगा अगर आज आपने रिवाइज नहीं किया। आज ही रिवाइज कर लिया तो जो है आपका ऑलमोस्ट 50-60% आज ही रिवाइज हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से अपनी तैयारी चलेगी। और मेरी क्लास के रूल्स यही है कि आप लोगों को रोज़ पीछे का पढ़ के आना है, क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। ऑफलाइन क्लास होती तो ऑन टाइम भी बोलती, लेकिन ऑनलाइन क्लास है तो ऑन टाइम तो क्या ही बोलूँ, है ना। बट कोशिश कीजिएगा कि ऑन टाइम आए, ओके।
कल तक इतना कैसे याद करूं? ऑर्डर्स याद करने हैं बच्चा, सिर्फ तीन स्लाइड्स हैं ऑर्डर्स की, हो जाएंगी। संध्या, या तो क्लास से एक बार बाहर निकलकर रिजॉइन करके देखिए या रिफ्रेश करके देखिए, क्योंकि सभी बच्चों को दिखाई दे रही है, सिर्फ आपको प्रॉब्लम आ रही है, तो एक बार चेक कीजिए, ठीक है। चलो अब आप लोगों की साइड से जो भी क्वेश्चन है रिलेटेड टू क्लास और रिलेटेड टू मी और रिलेटेड टू सब्जेक्ट, तो वो पूछ सकते हैं। हाँ जी, रिकॉर्डेड क्लास मिलेगी बाद में, ठीक है। मान लीजिए आज मुझे कहीं जाना है, अब मैं लाइव क्लास नहीं अटेंड कर पाया, तो आपको ये क्लासेस रिकॉर्डेड फॉर्म में मिलेंगी, पूरे जो भी आपकी वैलिडिटी है सिक्स मंथ्स ट्वेल्व मंथ्स, उसके अकॉर्डिंग आपको ये क्लासेस तब तक विजिबल रहेंगी, आप इनको कभी भी देख सकते हैं। आ, जैसे ही मैं यहाँ से निकलूंगी I will just send the PDF, PDF send करते ही आपकी क्लास के साथ नीचे पीडीएफ भी अटैच हो जाएगी, तो आप उससे पढ़ भी सकते हैं एट एनी टाइम, ठीक है। बच्चे लैंग्वेज दोनों मिक्स रहेगी, इंग्लिश और हिंदी दोनों लैंग्वेजेस मिक्स रहेगी। Some people are from south, some people are from Hindi speaking state, तो हम यहाँ पर मिक्स लैंग्वेज का ही यूज़ करेंगे, ना प्योर इंग्लिश यूज़ करेंगे ना प्योर हिंदी यूज़ करेंगे, ठीक है। चलिए अब मैं एक बार यूट्यूब के कमेंट्स भी देख लेती हूँ, तब तक आप लोगों के कोई भी क्वेरीज हैं so just write it down. भाई दीपांशु को बहुत डर लग रहा है, ऐसी क्या बात हो गई? भाई ये अंकिता मैम कौन सी है प्रियंका, मुझे तो पता ही नहीं है। चलो, so there is not any doubt और समथिंग लाइक दैट. तो भाई डरने की कोई ज़रूरत नहीं है दीपांशु, डरने से काम नहीं चलेगा, कीप प्रैक्टिसिंग, प्रैक्टिस करते रहिएगा, राइट। चलिए good bye, take care guys, अपना ध्यान रखिएगा, सुरक्षित रहिएगा।